सार्दा निटिंग चैनल में आप सभी का स्वागत है नमस्कार आज ये एक से डेड़ साल तक के बच्चे का स्वेटर इसका साइज समझेंगे फंदे वगेरा देखेंगे और ये बुनाई हम देखेंगे लेकिन जो सबसे स्पेशल बात है वो है ये इस गले की पट्टी इसक पहले कि मैं आगे चलू एक और चोटी सी ट्रिक आपको बताती हो कि ये जो रोय होते हैं स्वेटर में आप एक कैची लीजिए तेज वाली पतली वाली ये थोड़ी मेरी मोटी है पतली मेरे पास अभी कैची नहीं है और साफधानी से ये ऊपर से आप रोया काटेंगे तो इस तरह से आप धीरे धीरे आराम से तो आईए शुरू करते हैं आज का वीडियो इस डिजाइन की सबसे अच्छी बात ये है कि ये दो रंग का डिजाइन है लेकिन एक समय में एक ही रंग की उन से हमको बुनाई करनी है चार की गुणा से फंदे हैं तो भी ठीक है वरना ह पुने हमने दूसरा रंग जोड़ा है बी कलर और दो को बिना बुने उतार लिया दो को बुनना है और दो को बिना बुने उतारना है इस तरह से हम ये पहली सलाई अपनी बुन रहे हैं चार की गुणा से हमारे हैं ये फंदे आखिरी दो फंदे बिना बुने छोड़ दिये हैं अब हम यहां से मुड़ गए जो फंदे हमने बुने हैं उनको ही सिर्फ उल्टा बुनना है और जो नहीं बुने हैं उनको फिर से बिना बुने स्लिप कराना है दो फंदे उल्टे हैं दो फंदों को स्लिप करा रहे हैं उपर जाने से पहले अगर इससे हमें उपर बुनाई करनी है तो इसको हमें यहां ट्विस्ट करना है और तीसरी सलाई डार्ट कलर से पूरी सीधी बुन रहे हैं सलाईयों को एड्जेस्ट करें वो थोड़ा सा धीले बुनाई आये तो बहतर रहेगा यह हमें ख्याल करना है पूरी सीधी सलाई बुनी अब चौथी सलाई फोर्थ रो पूरी उल्टी बुनी जाएगी सारदर निटिंग चैनल को सब्सक्राइब करें और बहुत सुंदर बहुत वेराइटी के वीडियो हैं शौल मफलर मोजा कैसे बनाएं रिवर्सिबिल निटिंग पैटर्ण बहुत कुछ है आप जरूर देखें और मित्रों के साथ शेयर करें यह उनको साइड में लेते हु सारी हमको उल्टी बननी है सात्वी सलाई सेविंथ रो में हमें कलर बदलना है और अब यह हमें थोड़ा सा ध्यान देना है कि यह वाली जो जगह है यह जो है हमारे डार कलर वाले नीचे तो इन दो फंदों को हमें बिना बुने हुए हुतारना है इनको हम बिना बुने हुए उतारेंगे और ये जो फिर दो फंदे हैं इनको हम light color से यहाँ पर ये off white से बुन रहें हैं ये जो पूरा line है ये हमारी रहेगी ऐसे बड़ी बड़ी सी ये दिखाई देगी line जैसे कि आप यहाँ देख पा रहे हैं ये बड़ी line है और ये फिर छोटा है ये तो ये दो हमने dark बुने उतारे हैं ये तो dark वाले और light वाले हम दो फंदे बुन रहे हैं देखिए अभी lot कर हम आएंगे तो आपको ये समझ में आएगा 8th row ये हमको पूरी ये हमने बुना जो बुने हुए फंदे हैं ये तो बुने और जो slip कराए हुए हैं वो slip कराने हैं बुने हुए फंदों को बुनना है और slip कराए हुए फंदों को slip कराना है ये पूरी सलाई हम इसी तरह से बुनेंगे अब इसके बाद ये जो light color है इससे हम पूरी सलाई बुन रहे हैं ये देखिए अब ये design हमारा clear हो गया है तो इस तरह से हम ये दोहरायत जाएंगे यहाँ पर हमने light color से ये डाला है यहाँ पर dark color से आपने देखा जैसे भी आपको पसंद आए उस तरह से आप इस design को use कर सकते हैं आठ लाइनों का ये design हुआ आएए अब इसके थोड़ा पहले फंदों की बात करते हैं फिर size की बात करेंगे ये 66 stitches डालके 66 फंदे डालके नीचे से शुरू किया गया और उपर 8 फंदे और बढ़ा लिए गए तो ये 74 फंदे उपर हो गए हैं और ये बहां में 38 फंदे डाल सकते हैं अगर टाइट बुनना है बॉर्डर तो 40 फंदे डाल लिजिए और उसके बाद ये बढ़ाते बढ़ाते ऊपर जाके 60 फंदे के करीब हो गए हैं इसकी लंबाई में आपको अभी बताऊंगी मुढ्धे में 15-16 फंदे आप रख सकते हैं आईए अब इसके साइस की बात करते हैं इसकी लंबाई लगभग 13 इंच है ये 13 इंच इसकी लंबाई हो गई और ये जो चैस्ट आ रही है ये 12 इंच आ रही है 24 इंच के करीब ये हो गई ये जो तीरा कहते हैं जिसको ये लगभग 10 इंच है ये और ये जो बहां का मुढधा है ये ये लगभग साड़े चार पॉने पांच इंच है ये आप घटाएंगे थोड़ा देख लीजिए थोड़ा सिलकर कम भी हो जाता है इसको आप पांच इंच पर ही घटाएं बहां की लंबाई साड़े दस इंच के करीब आ रही है दस साड़े दस इंच बहां की लंबाई है पीछे इसमें डिजाइन नहीं डाला गया है प्लेन रखा गया है ये और आईए अब इस गले की बात करते हैं देखिए ये कितनी सुन्दर ये धारियां जा रही है तो ये कैसे बना है वो हम समझेंगे जब मुढधा घटाया गया तभी यहां पर ये गला जो है इसको छोड़ा गया यहां पर आप 8 फंदे की पट्टी बनाना चाहते हैं तो 8 फंदे छोड़ेंगे अगर आप 10 फंदे की पट्टी बनाना चाहते हैं तो 10 फंदे छोड़ें है वो मैं आपको बुनकर दिखाती हूं पूरा हम अपना साइस बुनेंगे और जब साइस पूरा हो जाएगा तो यह सब हमको सिलना है और यहां पर आकर उन फंदों को हम सिल सकते हैं पीछे की तरफ जाके तो इस तरह से यह सुंदर सी बहुत ही प्यारा यह गला लग रहा है इसको आप ट्राई करिएगा अब मैं आपको यह बॉर्डर बुनकर दिखाती हूँ यह कौन सा वला बॉर्डर यहां पर बुना गया है बॉर्डर की तरफ का ये पहला फंदा आप उल्टा ले ले, ये हम बुन रहे हैं, ये हमने पहला फंदा उल्टा बुना, दूसरा फंदा सीधा बुना, इस तरह से फिर एक उल्टा, एक सीधा बुनते हुए हम सीधी तरफ इस तरह से बुन रहे हैं, जैसे कि हम आम बॉर्ड दूंते हैं उसी तरह से हमने सीधी साइड बुनी लेकिन उल्टी तरफ हम पूरा सारे फंदों को उल्टा बुनेंगे बस इतना सा यह हमारा बॉर्डर बुनने का तरीका है आप इस तरह से बॉर्डर बुनिये और देखिए ये सुन्दर सा बॉर्डर एकदम अच्छा है इसको ट्राई करिएगा आशा है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा सार्दा निटिंग चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा मित्रों के साथ शेयर करिए आप सब के स्चायोग का बहुत बहुत धन्यवाद